बात और बताइए, जो सबसे महत्वपूर्ण बात एडवोकेट नीरज कांत की तरफ से भी कही गई, जस्टिस की तरफ से भी कही गई, वो ये कि जब स्पीकर या Deputy Speaker पर ही अविश्वास प्रस्ताव हो तो क्या वो बागी विधायकों को या जो 16 विधायकों को डिस्क्वालिफिकेशन का नोटिस जारी किया गया है वो जारी कर सकता है? इसकी तरफ से अभिषेक मनु सिंघवी ने क्या जवाब दिया?
देखिए, अभिषेक मनु सिंघवी की जो वीडियो है उसमें बार बार डिस्ट्रप्शन हो रहा है। वो अभी अपनी दलील कोर्ट में रख ही रहे थे। अभी फिलहाल उनकी वीडियो जो है वो कुछ देर के लिए पॉज हो गई है। इससे पहले भी उनकी वीडियो कुछ देर में कुछ देर पहले फ्रीज हो गई थी। अभिषेक मनु सिंघवी अपनी बात रख नहीं पा रहे थे। अभिषेक मनु सिंघवी फिलहाल ये कह रहे हैं कि जो ईमेल भेजा गया था, यानी कि जो मीडिया, जो अनवेरीफाइड सोर्सेज से जो जानकारी मिली थी कि जो तमाम विधायक जो ये Eknath Shinde ग्रुप की तरफ से हैं, उनकी तरफ से एक ईमेल भेजा गया था जिसपे नो कॉन्फिडेंस मोशन जो कि Deputy Speaker के खिलाफ था। उनका कहना था कि ये कोई नोटिस नहीं था कि, और ये अनवेरीफाइड सोर्सेज से ये कहा जा रहा है कि स्पीकर को नोटिस भेजा गया एक अनवेरीफाइड मेल से विधायकों के द्वारा और उसको स्पीकर ने रिजेक्ट कर दिया। उनका कहना है कि ये कोई नोटिस नहीं था, ये अनवेरीफाइड सोर्सेज से सिर्फ खबरें आ रही हैं। उनका कहना था कि कोई भी नोटिस स्पीकर को नहीं दिया गया, ये अभिषेक मनु सिंघवी कह रहे हैं, क्योंकि कोर्ट ने यही सवाल पूछा कि आप चाहे जिस, जिस भी जजमेंट का जिक्र करें, लेकिन क्या उस जजमेंट में ऐसा है जिसमें कि ये कहा गया है कि स्पीकर के खिलाफ नोटिस है और स्पीकर खुद नोटिस इशू कर रहा है या स्पीकर खुद उस नोटिस को रिजेक्ट कर रहा है, जिस पर अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि ये सारी चीजें सिर्फ प्रेस रिपोर्ट से हैं, अनवेरीफाइड सोर्सेज से हैं कि विधायकों ने एक एनोनिमस ईमेल से स्पीकर को नो कॉन्फिडेंस मोशन भेजा, उस नो कॉन्फिडेंस मोशन को स्पीकर ने रिजेक्ट कर दिया। तो इस पर अभिषेक मनु सिंघवी कह रहे हैं कि ये सिर्फ अनवेरीफाइड सोर्सेज से मिली हुई जानकारी है। उनका कहना था कि कोई भी नोटिस स्पीकर को नहीं दिया गया है। तो ये अपने बचाव में, यानी कि Deputy Speaker के बचाव में फिलहाल अभिषेक मनु सिंघवी दलीलें रख रहे हैं। इसके अलावा उनकी तरफ से ये भी कहा गया कि 20 जून को ये सारे एमएलए सूरत चले गए, 21 को उन, उनकी तरफ से एक मेल लिखा गया जो कि ये कहा जा रहा है, और 22 को स्पीकर ने नोटिस दिया and we are now where near 14 days disturb, और उसके बाद भी अभी डिस्टर्बेंस जो है वो उनकी तरफ उनकी वीडियो में आ रही है। तो अभिषेक मनु सिंघवी का कनेक्शन अभी कहीं ना कहीं वीक है, जिसके चलते वो अपनी दलीलें अभी फिलहाल कोर्ट में सही तरीके से नहीं रख पा रहे। लेकिन वो टाइमलाइन बता रहे हैं कि 20 जून को सारे एमएलए सूरत चले गए। जो जो खबर आ रही, जो अनवेरीफाइड सोर्सेज से उनका कहना है कि पता चल रहा था कि 21 को उन्होंने मेल लिखा, 22 को स्पीकर ने रिजेक्ट किया। उनका कहना था कि अभी 14 दिन भी नहीं हुए हैं और अभी फिलहाल जस्टिस कांत जो है वो कह रहे हैं कि let the Deputy Speaker file the documents on record so that we are not confined with the documents of only one side. यानी कि उनका कहना है, जस्टिस कांत ने कहा है कि अभी Deputy Speaker तमाम डॉक्यूमेंट्स जो है वो कोर्ट में रखें, यानी कि Deputy Speaker की बात को कोर्ट में सुना जाए, सिर्फ एक तरफ की डॉक्यूमेंट्स पर हम रिलाय नहीं करेंगे। कोर्ट ने कहा कि पहले वो सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो ऑन रिकॉर्ड आने दें। तो अभी कोर्ट ऐसा लग रहा है कि कोर्ट वक्त दे सकता है Deputy Speaker को, ताकि Deputy Speaker अपना जवाब कोर्ट में दायर करे। जो डॉक्यूमेंट, जो नोटिस का बात कहा कही गई है, क्योंकि यही एक मेन सवाल है कि जिस स्पीकर के खिलाफ नोटिस पहले जारी किया गया वो स्पीकर क्या उस नोटिस का जवाब दे सकता है, जिस पर अभिषेक मनु सिंघवी ने बचाव करते हुए कहा कि कोई नोटिस ही नहीं आया है। उनका कहना था कि ये सिर्फ अनवेरीफाइड सोर्सेज से ये बातें चल रही थी, ये प्रेस रिपोर्ट्स में चल रहा था कि एक ईमेल स्पीकर को भेजा गया इक्कीस तारीख को, स्पीकर ने उसको रिजेक्ट कर दिया। जो नोटिस इशू किया गया था, जो एमएलए की तरफ से नो कॉन्फिडेंस मोशन था, उसको स्पीकर ने रिजेक्ट किया। उनका कहना ये सारी चीजें सिर्फ अनवेरीफाइड सोर्सेज से आ रही है, कोई नोटिस जारी नहीं किया गया। इसीलिए कोर्ट ने अब ये कहा है कि ठीक है, स्पीकर को सबकी बात को हम सुनते हैं, लेकिन स्पीकर को फिलहाल हम कहेंगे कि वो सारे डॉक्यूमेंट्स पहले कोर्ट में सबमिट करें ताकि उनकी बात को कोर्ट में फेयर तरीके से सुना जा सके और सिर्फ एक तरफ के डॉक्यूमेंट ही कोर्ट नहीं देखना चाह रहा है, क्योंकि एक तरफ के डॉक्यूमेंट यानी कि जो डॉक्यूमेंट्स पंद्रह एमएलए की तरफ से दिए गए हैं उनकी तरफ से तो जाहिर तौर पर उस ईमेल की कॉपी अटैच करके दी गई है, लेकिन कोर्ट ने कहा है कि जो Deputy Speaker हैं वो भी अपने डॉक्यूमेंट्स आकर पहले कोर्ट में रखें, उसके बाद ही ऐसा लगेगा कि हाँ कोर्ट पूरे फेयर तरीके से इस मामले की सुनवाई कर रहा है। तो अभी कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि कोर्ट Deputy Speaker को कुछ वक्त दे सकता है ताकि Deputy Speaker अपना जवाब कोर्ट में दायर कर पाए।
जी गौनिका, क्योंकि Deputy Speaker को जारी नोटिस की बातें यहाँ कही जा रही हैं और कुछ ऐसे सोर्सेस की बात भी सामने आ रही हैं जो रिलायबल नहीं है और जिनको Deputy Speaker ने खारिज कर दिया था, ऐसे में मेरा सवाल यह है कि अगर Deputy Speaker से सुप्रीम कोर्ट अपना जवाब उनके समक्ष रखने को बोलेगा तो साढ़े पांच बजे की तलवार का क्या होगा जो विधायकों की सदस्यता पर लटकी हुई है?
देखिए, अभी अभिषेक मनु सिंघवी कनेक्ट हो गए हैं तो उनका ये कहना है कि वो भी वो कह रहे हैं कि जो रिमूवल का मोशन, जो नो कॉन्फिडेंस मोशन है वो आ, को, सही तरीके से उसमें लाया जाए। This has come from unauthorised email and 14 days has not elapsed, यानी कि जो 14 दिन का वक्त Deputy Speaker को दिया जाता है जब नो कॉन्फिडेंस मोशन एमएलए की तरफ से दिया जाता है, तो वो 14 दिन का वक्त अभी खत्म नहीं हुआ है, जिस पर जस्टिस कांत ने कहा है कि 14 दिन का वक्त स्पीकर को दिया जाता है ताकि वो उस नोटिस को हाउस के सामने रखे। और यहाँ पर जो एमएलएज हैं उनकी तरफ से नोटिस सर्व किया गया calling upon him to put the resolution under article 179, जिस पर अब धवन इंटर, इंटर, इंटरजेक्ट करते हुए ये बोल रहे हैं कि स्पीकर ने रिजेक्ट किया है नोटिस को कि उसकी ऑथेंटिसिटी वेरीफाई नहीं है। तो अब धवन जो कि Deputy Speaker की तरफ से पेश हो रहे हैं, एडवोकेट राजीव धवन, वो भी ये कह रहे हैं कि Deputy Speaker ने इसीलिए रिजेक्ट किया क्योंकि उसकी ऑथेंटिसिटी नहीं थी, यानी कि वो एक अनोनिमस ईमेल से नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया गया था, वो एक अनोनिमस ईमेल से एक नोटिस भेजा गया था, इसीलिए Deputy Speaker ने उसको रिजेक्ट किया। और वही चीज कोर्ट में दूसरा पक्ष कह रहा है कि जब तक नोटिस इशू है Deputy Speaker के खिलाफ, Deputy Speaker कैसे डिस्क्वालिफिकेशन का नोटिस एमएलए के लिए दे सकता है, जिस पर अब बचाव करते हुए अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि अनवेरीफाइड सोर्सेज से एक ईमेल आया था, वो नोटिस नहीं था। उस पर राजीव धवन भी ये कह रहे हैं कि एक उसकी ऑथेंटिसिटी क्लियर नहीं थी कि आखिर किसने वो नोटिस भेजा है, क्योंकि एक सही तरीके से एक अनवेरीफाइड ईमेल से वो नोटिस आया था और इसीलिए Deputy Speaker ने उसको रिजेक्ट किया। तो Deputy Speaker ने क्यों रिजेक्ट किया उसका अब जो दलील है वो कोर्ट पे रखी जा रही है, क्योंकि जस्टिस कांत ने कुछ देर पहले ये पूछा था कि एक Deputy Speaker जिसके खिलाफ नोटिस इशू किया गया है एमएलए की तरफ से, क्या वो खुद अपने खिलाफ जारी हुए नोटिस को रिजेक्ट कर सकता है, जिसकी दलीलें अभिषेक मनु सिंघवी और राजीव धवन कोर्ट में रख रहे हैं। उनका कहना था, कहना है कि अनवेरीफाइड ईमेल से नोटिस आया था, वो एक नोटिस भी नहीं था बल्कि सिर्फ एक कुछ प्रेस रिपोर्ट्स चल रही थी, जिस पर राजीव धवन ने कहा कि ऑथेंटिसिटी नहीं थी उस नोटिस की, इसीलिए Deputy Speaker ने उसको रिजेक्ट किया।
मतलब राजीव धवन जो Deputy Speaker की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में पक्ष रख रहे हैं, वो इस बात को मान रहे हैं कि नोटिस आया था लेकिन अनवेरीफाइड सोर्स की तरफ से आया था, इसलिए उसको कंसिडर नहीं किया गया। लेकिन जो 14 दिनों के बफर टाइम की बात हो रही है गौनिका, क्या उस बफर टाइम में अगर किसी भी Deputy Speaker पर अविश्वास प्रस्ताव पारित हुआ है या नो कॉन्फिडेंस मोशन है, तो क्या वो विधायकों को डिस्क्वालीफाई करने का लेटर भेज सकते हैं? क्या ये पावर उनके पास होती है?
देखिए, चौदह दिन का वक्त दिया जाता है जब एक नोटिस इस तरीके का भेजा जाता है तो Deputy Speaker को जब नोटिस आता है तो उसको हाउस में रखते हैं। वो चौदह दिन के वक्त की बात चल रही है कि वो चौदह दिन का वक्त जो है वो इलैप्स इस मामले में नहीं हुआ है, क्योंकि उनका कहना है कि जो अनवेरीफाइड सोर्सेज से बात आ रही है कि इक्कीस को भेजा गया, बाईस को रिजेक्ट किया गया, तो चौदह दिन के अभी वो जो <clears throat> दिन है वो इलैप्स नहीं हुए हैं। अभी फिलहाल राजीव धवन ये कह रहे हैं कि अनरजिस्टर्ड ईमेल से एक मेल आया था, ये भेजा गया, ये लेजिस्लेटिव ऑफिस को नहीं भेजा गया और Deputy Speaker एक जुडिशियल कैपेसिटी में एक्ट करते हैं। अगर कोई इस तरीके का लेटर एक रजिस्टर्ड ऑफिस में नहीं भेजता है तो आखिर स्पीकर जो है वो एंटाइटल है ये पूछने के लिए कि आखिर आप कौन है, यानी कि किसने वो नोटिस भेजा है। इस पर जस्टिस कांत ने पूछा कि क्या जो स्पीकर हैं उन्होंने मेंबर से पूछा कि क्या उनकी तरफ से नोटिस भेजा गया। इस पर कोर्ट ने कहा कि आप एक एफिडेविट फाइल कीजिए, यानी कि कोर्ट ने अब Deputy Speaker से पूछा है कि क्या Deputy Speaker ने जो एमएलएज हैं, यानी कि जिनके नाम से वो नोटिस आया था, क्या उन्होंने उन, उन एमएलए से ये वेरीफाई किया, उन मेंबर से ये पूछा कि क्या ये नोटिस उनकी तरफ से भेजा गया, क्या Deputy Speaker ने अपनी पर्सनल कैपेसिटी में उस चीज को वेरीफाई किया।
या फिर नहीं। इसी का जवाब अब कोर्ट ने Deputy Speaker से मांगा है। Deputy Speaker से कहा है कि वो एक एफिडेविट फाइल करें और जिस पर Deputy Speaker के जो वकील है राजीव धवन, वो कह रहे हैं कि उनकी तरफ से एक एफिडेविट इस पूरे मामले में कोर्ट में फाइल किया जाएगा। इस पर जस्टिस कांत ने कहा कि it will be contradictory if there is no valid notice, there is no question of 14 days. उनका कहना है कि अगर वैलिड नोटिस ही नहीं है, जो कि आप कह रहे हैं, यानी कि Deputy Speaker के वकील कह रहे हैं, तो फिर उस 14 दिन के वक्त का सवाल ही पैदा नहीं होता। अगर आप कह रहे हैं कि नोटिस वैलिड नहीं है तो वो 14 दिन का वक्त भी वैलिड नहीं है, यानी कि नोटिस नहीं तो 14 दिन नहीं। और इसीलिए कोर्ट ने कहा है कि वो क्वेश्चन तभी अराइज होता है अगर वो वो नोटिस जो है वो वैलिड हो। तो जिस 14 दिन की बात अभिषेक मनु सिंघवी कर रहे थे कि 14 दिन का जो अनवेरीफाइड सोर्सेज से नोटिस आया उसके बाद 14 दिन का वक्त दिया जाता है, तो कोर्ट ने कहा कि जब आप ये कह रहे हैं कि वो जो नोटिस इशू हुआ वही वैलिड नहीं है तो फिर वो 14 दिन का वक्त कैसे वैलिड हो गया? वो भी सवाल तभी उठता है अगर वो नोटिस वैलिड हो। तो अभी लंबी सुनवाई चल रही है। धवन ये कह रहे हैं कि fly by night notice will not do, a notice sent by Vishal Acharya will not do, what is the notice and when does the period start, it's a serious matter. तो कोर्ट ने कहा कि एक विशाल आचार्य नाम के शख्स की तरफ से जो नोटिस भेजा गया था वो सही नहीं है, वो, वो काम नहीं करेगा। एक नोटिस अगर आपको भेजना है, एक रात में आप ऐसे नोटिस नहीं भेज सकते हैं, वो सही तरीका नहीं है। आपको नोटिस भेजना है तो सही तरीके से नोटिस भेजा जाए, क्योंकि ये काफी गंभीर मामला है। और इसके अलावा अब कोर्ट बार बार ये जो राजीव धवन है।
गौनिका, लेकिन वक्त की जो सुई है वो धीरे धीरे आगे बढ़ रही है और तीन बजने वाले हैं और जो वक्त है साढ़े पाँच बजे तक का Deputy Speaker का दिया हुआ वो वक्त धीरे धीरे उसके बहुत करीब पहुंच रहा है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।